अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें।
अब मैं प्रस्तुत करूंगा डॉक्टर Laxmi Shankar Bajpai साहब को दो शेर उन्हीं के। पूरे गुलशन का चलन चाहे बदल जाए मगर, पूरे गुलशन का चलन चाहे बदल जाए मगर, बदचलन होने से खुशबू तो बचा ली जाए। खुदा से बोलूँगा अब मुझको अपने पास ही रख, खुदा से बोलूँगा अब मुझको अपने पास ही रख, फिजूल जाता है सब वक्त आने जाने में। डॉक्टर Laxmi Shankar Bajpai साहब।
आदरणीय मुरारी बापू जी, यहाँ बैठे सभी प्रबुद्धजन, मंच पर मेरे सब आदरणीय कवि बंधु, सबसे पहले मैं एक छोटी सी छंद मुक्त कविता सुनाना चाहूंगा, क्योंकि हम दिल्ली में बैठे हैं और दिल्ली ने इतनी तरक्की कर ली है कि यहाँ रोड रेज होता है रोज। तो ये कविता मैं छोटी सी छंद मुक्त कविता है। कविता का शीर्षक है वे लोग, वे लोग। कि वे लोग डिबिया में भरकर पिसी हुई चीनी तलाशते थे चींटियों के ठिकाने। वे लोग डिबिया में भरकर पिसी हुई चीनी तलाशते थे चींटियों के ठिकाने, छतों पर बिखेरते थे बाजरे के दाने की आकर चुग सके चिड़ियां। वे घर के बाहर बनवाते थे एक हौदी कि आते जाते प्यासे जानवर पी सके पानी। भोजन प्रारंभ करने से पहले वे लोग निकालते थे गाय और दूसरे प्राणियों का हिस्सा। सूर्यास्त के बाद वे लोग नहीं तोड़ने देते थे पेड़ से पत्ती तक कि खलल न पड़ जाए सोए हुए पेड़ों की नींद में। सूर्यास्त के बाद वे लोग नहीं तोड़ने देते थे पेड़ से पत्ती तक कि खलल न पड़ जाए सोए हुए पेड़ों की नींद में। वे अपनी तरफ से शुरू कर देते थे बात, अजनबी से पूछ लेते थे उसका परिचय, जरूरतमंद की दिल खोल कर करते थे मदद। बस्ती में कोई पूछे किसी का मकान तो पहुंचा कर आते थे उस मकान तक। बस्ती में कोई पूछे किसी का मकान तो पहुंचा कर आते थे उस मकान तक। कोई भूला भटका अनजान मुसाफिर आ जाए रात बिरात तो करते थे भोजन और विश्राम की व्यवस्था। कोई भूला भटका अनजान मुसाफिर आ जाए रात बिरात तो करते थे भोजन और विश्राम की व्यवस्था। संभव है अभी भी दूर दराज किसी गांव या कस्बे में, संभव है अभी भी दूर दराज किसी गांव या कस्बे में मौजूद हों उनकी प्रजाति के कुछ लोग। संभव है अभी भी दूर दराज किसी गांव या कस्बे में मौजूद हों उनकी प्रजाति के कुछ लोग। काश ऐसे लोगों का बन सकता एक संग्रहालय कि आने वाली पीढ़ियों के लोग जान पाते कि जीने का एक अंदाज ऐसा भी था।
बहुत बहुत शुक्रिया। गज़ल की तरफ चलता हूँ और एक बहुत सादा सी गज़ल है, छोटी बहर की गज़ल है। गज़ल सुनिएगा, बहुत सादा सी गज़ल कि खूब नारे उछाले गए, खूब नारे उछाले गए, खूब नारे उछाले गए, लोग बातों में टाले गए, खूब नारे उछाले गए, लोग बातों में टाले गए। और इस एक मतलब और सुने कि जो अंधेरों में पाले गए, जो अंधेरों में पाले गए, दूर तक वो उजाले गए, जो अंधेरों में पाले गए, दूर तक वो उजाले गए। और शेर सुने कि जिनसे घर में उजाले हुए, जिनसे घर में उजाले हुए, जिनसे घर में उजाले हुए, वो ही घर से निकाले गए, जिनसे घर में उजाले हुए, वो ही घर से निकाले गए। और ये शेर सुनेगा कि जिनके मन में कोई चोर था, जिनके मन में कोई चोर था, जिनके मन में कोई चोर था, वो नियम से शिवाले गए। जी बहुत शुक्रिया। जिनके मन में कोई चोर था, जिनके मन में कोई चोर था, वो नियम से शिवाले गए। और ये शेर सुने कि पाँव जितना चले उनसे भी, पाँव जितना चले उनसे भी, दूर पाँव के छाले गए। पाँव जितना चले उनसे भी, दूर पाँव के छाले गए। और ये शेर सुने कि एक जरा सी मुलाकात के, एक जरा सी मुलाकात के, एक जरा सी मुलाकात के, कितने मतलब निकाले गए।
एक जरा सी मुलाकात के, एक जरा सी मुलाकात के कितने मतलब निकाले गए। और शेर सुने कि हमारे देश में ये माजिद भाई ने जो इशारा किया कि ये दंगे फसाद के सांस्कृतिक आयोजन होते रहते हैं, शेर सुनिएगा। जी कि कौन साजिश में शामिल हुए, कौन साजिश में शामिल हुए, कौन साजिश में शामिल हुए, किनके मुंहों के निवाले गए, कौन साजिश में शामिल हुए, किनके मुंहों के निवाले गए। और आखिरी शेर, हमारी भारतीय प्राचीन संस्कृति, प्राचीन जीवन मूल से आज की वीडियो संस्कृति तक की एक बात कि अब ये ताजा अंधेरे जियो, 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 कल के बासी उजाले गए। अब ये ताजा अंधेरे जियो, कल के बासी उजाले गए, खूब नारे उछाले गए, लोग बातों में टाले गए। और एक गज़ल से समापन करता हूँ। इस गज़ल का जो मतला है वो आप सबकी तरफ से, अपनी तरफ से मैं आदरणीय मुरारी बापू जी को भेंट करता हूँ। मतला सुनेगा कि टूटते लोगों को उम्मीदें नहीं देते हुए, कि टूटते लोगों को उम्मीदें नहीं देते हुए, लोग हैं कुछ जिंदगी को जिंदगी देते हुए, कि टूटते लोगों को उम्मीदें नहीं देते हुए, लोग हैं कुछ जिंदगी को जिंदगी देते हुए। शेर सुने कि नूर की बारिश में जैसे भीगता जाता है मन, कि नूर की बारिश में जैसे भीगता जाता है मन, एक पल को भी किसी को एक खुशी देते हुए, एक पल को भी किसी एक खुशी देते हुए। और ये शेर खास तौर पे कि याद बरबस आ गई माँ, मैंने देखा जब कभी, कि याद बरबस आ गई माँ, मैंने देखा जब कभी, मोमबत्ती को पिघल कर रोशनी देते हुए। कि याद बरबस आ गई माँ, मैंने देखा जब कभी, मोमबत्ती को पिघल कर रोशनी देते हुए। और तीरगी माने अंधेरा आप जानते होंगे। शेर सुनेगा कि आज के इस दौर में मिलते हैं ऐसे भी चराग, और ये चिराग सब तरफ हैं, सब संत भी आदरणीय मुरारी बापू जैसे नहीं है। शेर सुनेगा कि आज के इस दौर में मिलते हैं ऐसे भी चिराग, रोशनी देने के बदले तीरगी देते हुए, रोशनी देने के बदले तीरगी देते हुए। और आखिरी शेर है कि एक अमावस पर ये मैंने रात के मुंह से सुना, कि एक अमावस पर ये मैंने रात के मुंह से सुना, चांद बूढ़ा हो चला है चांदनी देते हुए। एक अमावस पर ये मैंने रात के मुंह से सुना, चांद बूढ़ा हो चला है चांदनी देते हुए। टूटते लोगों को उम्मीदें नई देते हुए, लोग हैं कुछ जिंदगी को जिंदगी देते।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ट्रू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर अवश्य करें।